हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube चैनल anoop study में। मेरे प्रिय छात्रों, आज जो है कि हम लोग शुरू करेंगे। आ, इस वीडियो में मैं आपको लेकर चलूंगा जो जो है कि आ, 2020 में जो पेपर आपका हुआ है उसी जो है पेपर का मैं सॉल्यूशन कराऊंगा। और हाँ, स्टेप बाय स्टेप जो है सभी चीज़ें मैं आपको समझाते चलूंगा। और आप ही आपको पता ही होगा कि टोटल जो है कि मैथ के आपके 50 क्वेश्चन होते हैं। और हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि जितने भी आपके फ्रेंड हैं इस वीडियो को जो है कि वो भी आप वो भी जो है कि इस वीडियो को देख सकें और उनका जो है कि सहयोग हो सके। तो चलिए फ्रेंड बात करते हैं। यहाँ पर जो है कि भाग तीन दिया हुआ है। भाग एक में जो है कि आपका इसमें जो है भाग एक में फिजिक्स दिया था, हाँ फिजिक्स है, और भाग दो में जो है कि केमिस्ट्री है, और भाग थ्री जो है ये आपका मैथ है। भाग थ्री में इस मैथ दिया है, यानी कि लास्ट में जो है कि आपका मैथ इस पेपर में दिया हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आप पेपर देख सकते हैं, ठीक है, आपको यहाँ पेपर दिखाई दे रहा होगा। तो मैं इसी का पेपर जो है कि सोल्यूशन कराऊंगा, ठीक है, जो कि आपका भाग तीन से है, इक्यावन से लेकर जो है कि जो है कि पचास तक के प्रश्न आपके दिए गए हैं, जो कि मैं इस वीडियो में पच्चीस प्रश्नों का सोल्यूशन कराऊंगा। तो चलिए ज्यादा समय न गवाते हुए शुरू करते हैं। यहाँ से इक्यावन से शुरू किया है, किस कितने से इक्यावन से जो है कि हम लोग पचहत्तर तक के प्रश्नों का सोल्यूशन इस वीडियो में करेंगे और शेष प्रश्नों का सोल्यूशन जो है कि अगले वीडियो में मैं कराऊंगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर जो है कि बात करते हैं, सभी प्रश्न को जो है कि हम स्क्रीन पे इंडिकेट करेंगे, आप देख भी सकते हैं। सेक्शन आपका थर्ड है, यहाँ पर दे रखा है क्वेश्चन नंबर इक्यावन की हम लोग बात करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर कितना है, इक्यावन। बहुत सिंपल आपका क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। एक पतंग की डोरी 150 मीटर लंबी है जो क्षैतिज से आपका 60 डिग्री का कोण बनाती है। पतंग की जमीन से ऊंचाई कितनी है? बहुत सिंपल क्वेश्चन कर रहे, ये बताइए, आप कभी भी पतंग में यदि डोरी बांधते हैं तो तिरछा, जब भी पतंग उड़ता है तो तिरछी डोरी रहती है ना, तो आपका ये मान लीजिए यहाँ पर एक पतंग हो गया और ये आपकी एक डोरी हो गई, ठीक है, और यहाँ पर पतंग की हाइट आपकी ये हो गई, ऐसे आपका बनेगा। यह ए हो गया, बी हो गया और ये क्या हो गया, सी। यहाँ पर सी कोई क्या है, पतंग है, सी क्या है, पतंग। और ये कह रहे ये जो आपकी डोरी की लंबाई है आपकी 150 मीटर की है, और ये क्षैतिज का मतलब होता है कि धरातल से, यानी कि ये जो निचला हिस्सा है धरातल वाला, इससे जो है कि ये 60 डिग्री का कोण बना रहा है। तो कह रहे जमीन से इस पतंग की जो हाइट कितनी होगी, तो मान लीजिएगा कि ये हाइट कितनी है आपकी एच है, तो वही आपको फाइंड करना है। चार आपको आपको, आपको जो है कि स्क्रीन पर दिख रहा है क्वेश्चन। चलिए तो स्क्रीन पर चार क्वेश्चन, चार जो है कि ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ध्यान दीजिएगा। अब आपको देखिए पता है लंब पत निकालना है और ये कर्ण दिया हुआ है, तो आपको पता है कि लंब, लंब बटा में क्या, कर्ण, ठीक है, लंब बटा में कर्ण आपको किसका देता है, साइन थीटा का। अब आपको फार्मूला पता है तो तुरंत आप जो है कि रख करके तुरंत आप हल कर सकते हैं, लेकिन आप आपको जो है कि समझाना है तो मैं फार्मूला स्टेप बाय स्टेप रख रहा हूँ। तो यहाँ पर लंब बटा में कर्ण हो गया बराबर क्या होता है, साइन थीटा। तो साइन थीटा की वैल्यू क्या डिग्री है, साठ डिग्री है, बराबर लंब कितना है, एच आपको फाइंड करना है, कर्ण कितना है, एक सौ पचास। और जो साइन साठ डिग्री का मान होता है यह होता है करणी में तीन बटा में दो होता है, बराबर एच बटा में कितना हो जाएगा एक सौ पचास। कटा दीजिए, पचहत्तर दुना के एक सौ पचास यानी सत्तर दुना के जो है कि आपका एक सौ चालीस होता है और पचहत्तर दुना के एक सौ पचास हो जाएगा। अब यहाँ से आप तिर्यक मल्टीप्लाई कर देंगे तो यह हो जाए एच एक एम एच हो जाएगा, करणी में तीन से जो है पचहत्तर में गुणा पचहत्तर करणी में तीन, यानी कि ये रहा इतना मीटर। यानी कि जो जमीन से पतंग की जो हाइट है आपकी हो गई कितना पचहत्तर करणी में तीन, जो कि आपका स्क्रीन पे जो भी ऑप्शन दिख रहा है उसमें से ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। समझ में आई बातें? ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन रहा। आगे देखिए, अब हम लोग बात करते हैं क्या बावन नंबर के क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर क्या है बावन, ठीक है। शुरू से लेकर अंत तक हमारे साथ जुड़े रहिएगा, तभी जाएगा कि प्रत्येक प्रश्नों का सोल्यूशन आपको अच्छी तरह से समझ में आता रहेगा, ठीक है। चलिए बावन नंबर क्वेश्चन क्या क्या है जरा ध्यान दीजिएगा कि दो बेलनों की त्रिज्याओं में अनुपात, यानी कि मान लेते हैं पहली त्रिज्या आर वन हो गई, दूसरी त्रिज्या क्या है are to, अनुपात माने क्या होता है बाटा, बराबर दिया हुआ है दो संबंध है तीन, यानी दो बाटा में कितना है तीन। बहुत सिंपल सवाल है। ऊंचाइयों का अनुपात दिया है, यानी कि मान लेते हैं कि पहले का एच वन है, दूसरे का एच टू ऊंचाई है, बराबर दे रखा है पांच बटा में कितना तीन, पांच संबंध है तीन दिया है, पांच बटा में तीन। आयतनों का अनुपात पूछ रहा है तो आयतन बराबर जानते हैं, पता है ना क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, किसका बेलन का, किसका आयतन बेलन का। यानी कि मान लेते हैं पहले का आयतन we one है, दूसरे का आयतन we to है, बराबर pi R one square, R one का मतलब क्या हुआ पहले की त्रिज्या, और एच वन का मतलब दूसरे की क्या ऊंचाई, पाई तो दोनों में सेम रहेगा। अब पाई बटा में are to का square I into R two, यानी कि यह दूसरे की त्रिज्या है, are to are one लिखने का मतलब यह हुआ कि ये जो है are to जो है दूसरे बेलन की त्रिज्या है और ये दूसरे बेलन की क्या ऊंचाई है। आर वन मतलब पहले बेलन की त्रिज्या और एच वन का मतलब क्या पहले बेलन की ऊंचाई। चलिए पाई से पाई क्या हुआ कट गया, त्रिज्या आर, आर वन कितना है दो, और दो का स्क्वायर करेंगे तो चार गुणे एच वन कितना है पांच, तो पांच एकम पांच बाटा में are to का मान रखिए तीन, तो तीन का स्क्वायर तीन तिली के नौ होगा कि नहीं होगा, I H one H two ना, एच टू का मान कितना है तीन। बोलिएगा कोई दिक्कत, पांच चौको बीस, आप बाटा में यह हो जाएगा नौ तिरी सत्ताईस, यानी कि संबंधे में लेंगे तो बीस संबंधे कितना होगा सत्ताईस, और यदि ये कटने लायक रहेगा तो कटाएंगे या नहीं कटने लायक रहेगा तो इतना ही हम लोग छोड़ देंगे। यानी कि जो आयतनों का अनुपात है मेरे प्रिय छात्रों बीस संबंध है कितना हुआ सत्ताईस। और हाँ ऑप्शन की बात कर लें तो हम लोग का ऑप्शन नंबर क्या करेक्ट है, बी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या करेक्ट है, बी आपका करेक्ट है। समझ में आई बातें? ये बहुत ही सिंपल सवाल रहे दो। इसके बाद सभी क्वेश्चन जो है बहुत ही आसान के हैं। तो चलिए इसके बाद आगे भी देखते हैं कि कैसे आपको करना है। तो बात करते हैं प्रश्न नंबर अब जो है तिरपन का।
चलिए आपके पास लेकर आया हूं प्रश्न नंबर तिरपन, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, ध्यान दीजिएगा। ये आपका क्वेश्चन दे रखा है, कह रहा है कि का मान है, इसका मान क्या दिया गया है, ऑप्शन चार आपको दिया गया है और चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ध्यान से आप समझते रहे, ठीक है। तो ज्यादा घबराइएगा मत, देखिए स्क्रीन पे सभी क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। चलिए यहाँ पर हम लोग बात करते हैं, ध्यान दीजिए कैसे सोल्यूशन। ये हर में है और हर से ले जाएंगे इसको पहले अंश में। आपको पता होगा कि कोई भी राशि जब हर से अंश में जाती है तो उसका जो घात होगा, घात का चिन्ह चेंज हो जाता है। यदि माइनस घात रहता है अंश में जाएगा तो प्लस घात हो जाएगा, और प्लस घात रहता है अंश में जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस घात हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर समझिए, यहाँ पर घात प्लस में ऊपर जाएगा तो यह हो जाएगा एक्स के सर पे हो जाएगा बी माइनस सी और एगो हो जाएगा B plus C minus A into, फिर वही प्रोसेस यहाँ पर आइए मेरे प्रिय छात्रों, सी माइनस ए हो जाएगा, दूसरे कोष्टक में हो जाएगा C plus A minus B, इसके बाद तीसरा हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों ए माइनस बी हो जाएगा और दूसरे में हो जाएगा ए प्लस बी माइनस क्या सी। कंफ्यूजन आपको दूर हुआ, ठीक है, आपका कंफ्यूजन दूर हुआ कि नहीं। अब यहाँ पर जरा मल्टीप्लाई, एक मल्टीप्लाई मैं करके दिखा देता हूं, उसी के आधार पर हम लोग सभी को रख लेंगे। चलिए तो एक जरा हम लोग विस्तार से यहाँ पर अफकारी कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए बी से बी में गुणा बी स्क्वायर होगा, समझ में आई बात। बी से सी में गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा प्लस बी सी हो जाएगा, बी से ए में गुणा करेंगे तो माइनस क्या हो जाएगा ए बी। कंफर्म है आप लोग, कहीं मल्टीप्लाई करना गलत ना हो, आप लोग देख लेंगे। माइनस बी माइनस सी से बी में गुणा करेंगे तो माइनस बी सी हो जाएगा, और सी से माइनस सी में तो माइनस सी स्क्वायर हो जाएगा, और सी से ए में गुणा करेंगे तो minus minus plus A C. बोलिए क्या कोई दिक्कत है? नहीं दिक्कत है, सभी चीजें समझ में आई। देखिए बीसी है, बीसी से बीसी का हुआ कट गया, यानी कि B square minus C square बच गया, और ये आपका बच गया क्या, माइनस ए बी हो गया, आ प्लस क्या हो गया ए सी। अब जरा समझिएगा गुणा कैसे हुआ, इसको अब हम आप लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि B square minus C square minus A B और प्लस आपका क्या हो जाएगा ए सी। तो ध्यान दीजिएगा मेरे प्रिय छात्रों, ये गुणा कैसे हुआ है ध्यान दीजिएगा। पहले ये जो आपका वैल्यू है ना, पहले बी का स्क्वायर कर लीजिए माइनस सी का स्क्वायर कर दीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद देखिए क्या हुआ है, माइनस ए से एक बार हे में गुणा कर दीजिएगा, एक बार इसमें गुणा कर दीजिएगा। माइनस ए से बी में गुणा माइनस ए बी हो जाएगा, और माइनस ए से इस माइनस सी में गुणा होगा तो माइनस वन प्लस ए सी हो जाएगा। फिर वैसे इसमें इसका सी का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर माइनस बी से एक बार इसमें एक बार इसमें कर दीजिएगा, हाई वाला छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर हल करेंगे तो आपको वैसे ही होगा, ठीक है, विस्तार से बताएंगे तो। तो बस इसी के आधार पर हम लोग सभी को क्या करें, लिख दीजिए। तो बस लिखेंगे तो कैसे होगा, ये जैसे हुआ है वैसे ही कर दीजिए, इंटू यक्स के सर पे यहाँ पर सी का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर होगा कि नहीं होगा, होगा जरूर होगा। अब यहाँ पर देखिए फिर माइनस बी से इसमें करेंगे तो माइनस बी सी हो जाएगा, अब माइनस माइनस प्लस, फिर ए में कर दीजिए क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा, या बी ए लिख सकते हैं या ए बी, कोई दिक्कत नहीं है। इंटू कोष्टक बंद इंटू एक्स के सर पे आ जाइए यहाँ पे, यह हो जाएगा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। मैं समझा रहा हूँ तो समय लगेगा, ये नहीं मत कहिए सर जी कितना स्लो बता रहे हैं तो मेरे हम लोग को एग्जाम में कितना टाइम मिलेगा, ठीक है। तो आपको समझाना है तो मुझे समय लगेगा। अब माइनस सी से ए में गुणा करेंगे तो माइनस ए सी हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा क्या, बी सी। अब आप समझिए एक ही के आधार पर सभी को कर दिया गया, ठीक है, बस इतना आपका प्रोसेस हो गया। अब आप लोगों को पता है कि जब आधार बराबर होता है तो घात जुड़ती है, तो सभी का आधार एक्स एक्स है, तो इन सभी एक्स को क्या करिए, हटा दीजिए, इसको हटा दीजिए, इसको क्या कर दीजिए, हटा दीजिए, गुणा करने पर जुड़ता है तो प्लस यहाँ पर लगा दीजिए, प्लस यहाँ पर लगा दीजिए, तो हाई हो जाएगा पूरे का घात। किसका घात, यानी कि एक्स का घात आपका इतना होगा। अगला स्टेप में चलेंगे तो चलिए यहाँ पर देखिएगा, बी स्क्वायर से B square cancel, C square से C square cancel, A B से कहाँ गया, ए बी किधर है, A B cancel, A C से किधर गया, ए सी कहाँ है, इसे ए सी कैंसिल, और यहाँ से बी सी से क्या हो गया, बी सी कैंसिल। समझ में आई बात। अब टोटल बटा बचा क्या, जीरो। इतना बड़ा प्रोसेस करने के बाद जीरो घात आया। और आप लोगों को पता है कि किसी भी अक्षर का यदि घात आपका जीरो हो तो उसका मान कितना होता है, एक होता है। बोलिएगा समझ में आई बात कि नहीं आई? इसी बात पे एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा यदि समझ में ये आया होगा तो। और हम लोग ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। ये चीजें आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं चौवन नंबर प्रश्न की तरफ। चौवन नंबर प्रश्न क्या है, इसी के साथ हमारे साथ जो है कि लगातार जुड़े रहिएगा और वीडियो अच्छा लगेगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में जो है शेयर इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा जरूर कर दीजिएगा। चलिए, क्योंकि मैं आपके लिए लेकर आया हूं 2020 का जो है कि क्वेश्चन पेपर है जो मैं सोल्यूशन करा रहा हूं, ठीक है। चलिए बात करते हैं चौवन नंबर का भाई। तो चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं चौवन नंबर के क्वेश्चन की तरफ। चौवन नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा, एक्स बटा में one by x equal to आपका है दस बटा में क्या तीन। और हाँ, जो बच्चे हमारे साथ जुड़े होंगे आपको ट्रिक द्वारा गुणनखंड बताया होगा, बताया गया होगा और आप जो है कि पढ़ भी लिए होंगे, और अभी तक उसे आप नहीं पढ़ पाए हैं तो मास्टरमाइंड जो है कि क्लासेस पे जाइए, mastermind pcm classes पर जाइए, वहां पे जो है कि ट्रिक द्वारा गुणनखंड आपको बताया गया है, आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो आप सर्च भी करेंगे mastermind pcm classes तो आपका मिल जाएगा, वहां पे जो है कि गुणनखंड बताया गया है, ट्रिक द्वारा आपको गुणनखंड बताया गया है, ठीक है ना, तो आप उसे देख सकते हैं। तो वही मैं यहाँ पर ट्रिक लागू करने वाला हूँ। मल्टीप्लाई कर दीजिए, सॉरी ये मिस्टेक हुआ है, मिस्टेक यक्स मिला लेता हूँ, x plus one by x है इक्वल टू, हाँ ठीक है, एक्स एक्स में एक्स स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, बटा में एक्स हो जाएगा इक्वल टू दस बटा में तीन हो जाएगा, थ्री क्या कर दीजिए मेरे भाई, मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये हो जाएगा three x square plus three हो जाएगा इक्वल टू यह हो जाएगा कितना दस, दस से कम दस एक्स, जरा भेजिएगा इधर तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, इधर आएगा तो माइनस दस एक्स हो जाएगा, ये प्लस तीन हो जाएगा बराबर कितना हो गया जीरो। ये तो सब गुणखंड आता होगा, आप लोग मैं पढ़े पढ़ा चुका हूँ इसलिए थोड़ा फास्ट बता रहा हूँ। अब यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक हो तो आपको पता है कि इसके गुणांक से इसे मल्टीप्लाई करते हैं तो तीन तिली के कितना नौ, अब यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर प्लस है, दोनों का चिन्ह जो मिलेगा, ये तोड़ेंगे तो इसका भी माइनस लगेगा, इसका भी क्या लगेगा, माइनस। चिन्ह तो आपको पता होगा। आ गुणा करने पर तब तो जुड़ेगा, दोनों का माइनस लग गया तो जुड़ेगा, जोड़ने पर दस आना चाहिए, गुणा करने पर नौ। दो अंक ऐसे बताइए जिनका गुणा करने पर नौ हो जाए और जोड़ने पर दस, तो नौ एकम नौ और नौ एगो दस गो, यानी कि नौ एकम नौ आ एगो एक, तो नौ एकम नौ हो गया गुणा करने पर, और नौ गो आ एगो दस गो। समझ में आई बात? लेकिन इसमें थोड़ा क्या है कि जब आपका एक्स स्क्वायर का गुणांक दिया हो तो हेहू में भाग उतना से, हेहू में भाग उतना से, तो हाई तीन एकम तीन, तीन तिली के नौ, आपको यक्स का तो मान चाहिए, तो बस क्या कर दीजिए, यक्स बराबर कर दीजिए, यहाँ पर चिन्ह प्लस हो तो माइनस कर दीजिएगा, माइनस हो तो प्लस, तो माइनस हो तो क्या कर देंगे प्लस, यानी कि यक्स बराबर तीन, हेहू जब माइनस हो तो क्या हो जाएगा प्लस, यानी यक्स बराबर आपका हो जाएगा एक बटा में कितना तीन। समझ में आई बात ना? अब यही आपका आंसर फाइंड हो गया। अब जरा जो है कि आप ऑप्शन मिलाइएगा, ऑप्शन कोई भी ऐसा नहीं दिख रहा है, सी वाला दिख रहा है, लेकिन यक्स बराबर तीन है, लेकिन यहाँ पर माइनस लगा है, ये नहीं कि तो आंख मूंद के मार दीजिएगा उसी को। यहाँ पर चिन्ह भी देखिएगा, यहाँ पर माइनस नहीं है, प्लस है, ये नहीं कि आपका तुरंत आप यहाँ पर ऐसा देख लिए, चिन्ह का ध्यान भी नहीं दिए, ट्रिक मार दिए, आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो गया, गलत हो जाएगा। यानी कि आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर भी प्लस है, यहाँ पर भी प्लस, तो कोई ऑप्शन ऐसा नहीं है जो सभी का प्लस है, सी वाला है तो यहाँ पर माइनस दिया है, लेकिन हम लोग का प्लस आ रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या करेक्ट हो गया मेरे प्रिय छात्रों, डी करेक्ट होगा, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, ठीक ना। हाँ, जरा मान को याद रखिएगा कि क्या आपका आया है, सही से मिलाइएगा, ये नहीं कि माइनस छोड़ दिए और तुरंत इतना मिला करेक्ट आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तो गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका क्या होगा डी। तो थोड़ा जो है कि आप कभी भी ट्रिक लगाइएगा तो आप ऑप्शनल को जो है कि ध्यान से देख लीजिएगा, कहीं भी चिन्ह भी यदि आपका गलत होगा तो आपका ऑप्शन इनकरेक्ट हो जाएगा, आपका ऑप्शन भी क्या होगा गलत हो जाएगा। तो ये चीजें आपको अच्छी तरह समझ में आ गई है। चौवन नंबर का ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट। समझ में आई बात है? चलिए हर एक चीज समझ में आता रहेगा। बात करते हैं बावन नंबर, सॉरी यहाँ पर बावन नंबर नहीं, चौवन पचपन नंबर ना, क्वेश्चन नंबर पचपन की बात करें। बस ऐसा क्वेश्चन आता है तो बस कुछ नहीं करना है आपको, क्या करना है देखिए ट्रिक क्या है, ध्यान दीजिएगा। ट्रिक है इसका जानते हैं का, ए बी कर दीजिए बाटा में उसी को एक बार क्या कर दीजिए जोड़ दीजिए, यही आपका क्या है ट्रिक। एक बार दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, हर में दोनों को क्या कर दीजिए जोड़ दीजिए। चलिए करें, एक रवि एक काम को दो दिन में और कमल, कमल उसी काम को छह दिन में पूरा करता है, तो दोनों उस काम को मिलकर कितने दिन में पूरा करेंगे। इस टाइप का यदि कभी भी क्वेश्चन आता है, कोई भी है सात दिन में पूरा करता है, यदि एक लड़का है जो आठ दिन में पूरा करता है, दोनों मिलकर कितने दिन में पूरा करेंगे, तुरंत आपका ट्रिक होगा ए, ए बी, यानी कि दोनों का मल्टीप्लाई बटा में दोनों का योग, यानी कि एक आपका पहला का काम कितना है, पहला का दो काम है, और तीसरा बी जो है आपका छह दिनों में पूरा करता है, दोनों का योग कर दीजिए, दो प्लस छह बराबर छह दूनी के बारह बटा में कितना हो जाएगा आठ कटाइएगा, चार दूनी के आठ और चार तीन बारह, यानी तीन बटा में आपका कितना हुआ दो, तो तीन बटा में दो दिन आपका दिया है, नहीं दिया है, सही में दिया है, डिवाइड कीजिएगा, दो एकम दो, हर एक बचा यानी कि दो सही एक बटा में इतना दिन। बोलिएगा, ये बहुत अच्छा ट्रिक है ना। तो इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन हो तो ये ट्रिक आपको याद होगा तो तुरंत आप जो है कि ऑप्शन को टिक करेंगे। और हाँ, चारों ऑप्शन में से जो है कि ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट। ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है ना, मजेदार ट्रिक। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं हम लोग छप्पन नंबर क्वेश्चन की तरफ। चलिएगा, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करते रहिएगा। तो बात करते हैं छप्पन नंबर क्वेश्चन, जो कि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। सेम आपका ट्रिक आप बस याद रखिएगा और ट्रिक के द्वारा आप जो है फटाफट करते रहिएगा, ठीक है। चलिए, तो कुछ ये सब हैं, याद रखिएगा। इस टाइप के क्वेश्चन आए तो तुरंत आप ऐसे लगाइएगा। तो ये चीजें आपको अच्छी तरह समझ में आ गई स्टेप बाय स्टेप। चलिए, तो चलिए आया है आपके पास छप्पन नंबर क्वेश्चन, जो कि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बस कुछ नहीं करना है। ध्यान दीजिएगा, आपको क्या करना है, ध्यान देना है। कड़ी में दो, कड़ी में दो कोष्टक में दे रखा है, अई गड़बड़ हो गया, रुक जाइए। कड़ी में दो हो गया, साइन आपका हो गया साठ माइनस यक्स बराबर कितना है वन, तो कह रहा है कि यक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा। ये हो जाएगा साइन साठ माइनस यक्स, ये गुणांक है तो भेजिएगा इधर, हो जाएगा एक बटा करणी में दो। अब देखिएगा साइन में एक बटा करणी में दो कितने डिग्री का मान होता है, तो ये होता है 45 डिग्री का। ये हो जाएगा साठ माइनस एक्स बराबर क डिग्री, 45 डिग्री होगा कि नहीं होगा। इसको इधर भेजिए, इसको उधर भेजिए, तो ये हो जाएगा साठ, इधर प्लस इधर आएगा तो माइनस पैंतालीस हो जाएगा। आ, इसको इधर भेजना माइनस में भेजिए उसको उधर, यानी कि एक्स हो जाएगा। भेजे है का है, काहे कि माइनस है, आ इसको इधर ही रहने दीजिए, नहीं है तो इसको भेजिए, फिर माइनस में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इससे अच्छा है कि इसको इधर लाइए, इसको उधर लाइए, आराम से अपन हो जाएगा। अब दोनों को घटा दीजिए तो आपको कितना हो जाएगा, पंद्रह बराबर एक्स। बोलिएगा कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। यहाँ पर हम लोग का एक्स का मान मिला आपका क डिग्री पंद्रह डिग्री, चार ऑप्शन दिया गया है, पंद्रह बीस तीस और क्या पैंतालीस। <clears throat> तो ये रहा आपका ऑप्शन नंबर जो है कि ए करेक्ट है भाई। ऑप्शन नंबर क्या है, ए आपका करेक्ट है। तो आपका जो भी ऑप्शन करेक्ट होगा ए वाला, उसी पे आप ट्रिक लगाइएगा, न कि किसी और पे ट्रिक लगाइएगा। तो थोड़ा जो है कि ध्यान से आप ट्रिक लगाइएगा, क्योंकि इस बार जो है कंप्यूटर से जो पेपर होने वाला है, तो थोड़ा माउस जो है कि अच्छे से पकड़िएगा, ये नहीं कि ट्रिक कीजिएगा कोई और ट्रिक हो जाएगा कुछ और, ठीक है। ऑप्शन कोई और सही है, ट्रिक लगाइएगा किसी और पे, ठीक है। तो माउस को थोड़ा सही से आप लोग चलाइएगा, ठीक ना। चलिए, तो ज़्यादा बच्चे बच्चों को चलाना भी नहीं आता होगा, ठीक ना, तो आप थोड़ा धीरे धीरे चलाइएगा, परेशान नहीं होइएगा, नहीं तो गलत होगा बहुत ही आप लोगों से। चलिए बात करते हैं, इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं मेरे प्रिय छात्रों, आपका संतावन नंबर क्वेश्चन, संतावन नंबर क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आया है। दे रखा है करणी में आपका वन प्लस एक्स बाई, हाँ दे पहले मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ, ठीक है। वन प्लस एक्स बटा में एक सौ, क्या दे रखा है, एक सौ उनहत्तर है, और इजकल टू में दे रखा है मेरे भाई चौदह बटा में कितना है, तेरह। बस कणी हटाने के लिए दोनों पक्षों का वर्ग किया जाए तो कणी हट जाएगी, दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो कणी हट जाएगी। तो मैं एक बार लिख लेता हूँ, वन प्लस आपका हो जाएगा एक्स बटा में एक सौ उनहत्तर होगा बराबर, ये हो जाएगा एक सौ चौवालीस का, सॉरी चौदह का वर्ग करेंगे तो यह हो जाएगा एक सौ छियानवे बटा में क्या, एक सौ उनहत्तर। कोई दिक्कत नहीं, इससे इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो यहाँ से आपका हो जाएगा एक सौ उनहत्तर प्लस एक्स अब बटा में एक सौ उनहत्तर बराबर हो जाएगा एक सौ छियानवे बटा में कितना हो जाएगा एक सौ उनहत्तर। कहीं लिखने में मिस्टेक ना हो, आप लोग जरा मिलाते रहिएगा, नहीं तो बहुत मिस्टेक होता है। इससे ये क्या हो गया, कट गया, तो यहाँ से आपका हो गया x बच गया ना, x इधर भेजिए, यानी x बराबर हो जाएगा एक सौ छियानवे, इधर प्लस उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा एक सौ उनहत्तर। हाई जो दोनों जब कट गया तो हाई तो ऐसे हो जाएगा ना, अब एक स्टेप बढ़ा लीजिएगा आप लोग, ठीक है, ऐसे हो जाएगा। और जब सिर्फ आपको x का मान निकालना है तो इसको जो है कि इधर भेज दीजिएगा एक सौ छियानवे, और इधर प्लस से उधर जाएगा तो माइनस एक सौ उनहत्तर, और घटाइएगा तो आपका सोलह में से नौ गो घटा कगो होगा, सात गो होगा ना, आ हेजा बच्चा आठ, आठ गो में छह घटा दो, यानी कितना डिग्री हुआ, बहत्तर, सॉरी सत्ताईस डिग्री। कितना डिग्री, सत्ताईस डिग्री। ये रहा आपका क्या आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट है। समझ में आई बात, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, डी वाले पे टिक लगाइए, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग बात करते हैं, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अंठावन, ये आपका सॉरी अंठावन नहीं छप्पन, हाँ अंठावन, ये तो आपका फार्मूला है, आपको पता होगा फार्मूला क्या है, समलंब का क्षेत्रफल का फार्मूला पता है क्या है। देखिए ग्राफ दे रखा है, ग्राफ कैसे दिया है ध्यान दीजिएगा, तो आपको फार्मूला पता होगा, तुरंत फार्मूले पे ट्रिक लगा दीजिएगा, ठीक ना। तो बस यहाँ पर हाइट दिया है, हाई ए दिया है, हाई पूरा दूरी क्या दिया है बी। इस टाइप के मैं क्वेश्चन कई बार बता चुका हूँ, मॉडल पेपर जो भी मैं सोल्यूशन शेष कराया हूँ मॉडल पेपर, उसमें जो है कि सभी मैं फार्मूला आप लोगों को बता चुका हूँ, आप लोग पढ़े होंगे तो सब फार्मूला आपको याद भी होगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर समलंब का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है मेरे प्रिय छात्रों, होता है एक बटा में दो कोष्टक में इन दोनों का योग, यानी कि ए प्लस बी होता है गुणे हाइट होती है, यानी कि इतना। यही आपका क्या है फार्मूला है ना। अब बस फार्मूला याद हो तो आप तुरंत जो है ट्रिक लगा लेंगे। ऐसे ऐसे कुछ क्वेश्चन है जिनका सिर्फ फार्मूला याद रखना है, फार्मूला आपको पता होगा तो तुरंत जो है आप ट्रिक लगा सकते हैं। और जब फार्मूला पता ही नहीं होगा तब तो आप जो है कि क्या कहा जाता है, आ अन्य पर ट्रिक लगाएं, ठीक ना। यानी जब फार्मूला पता नहीं होगा तो आप कोई भी ट्रिक लगाएंगे। अब माइनस मार्किंग है, थोड़ा ध्यान जो है कि सोच समझ के ट्रिक लगाइएगा। One by two A plus B, A plus B गुणे क्या एच, जो कि आपका ऑप्शन की बात कर लें तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। ये आपका जो है फार्मूला था, समलंब का जो क्षेत्रफल है, समलंब का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटा में दो ए प्लस बी, आमने सामने की भुजाएं दो समांतर हैं उनका योग आ गुणे क्या हाइट। समझ में आई बात है। चलिए यहां तक हम लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया है, स्टेप बाय स्टेप, कोई दिक्कत आपको नहीं हुई, ठीक है। तो चलिए इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अंठावन नंबर हुआ, इसके बाद हम बढ़ते हैं मेरे प्रिय छात्रों उनसठ नंबर के तरफ। किसके? उनसठ नंबर के तरफ बढ़ते हैं। और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सअप व्हाट्सअप ग्रुप जो भी आपके ग्रुप हैं सभी ग्रुपों में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करते जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। चलिए बात करते हैं आपका उनसठ नंबर क्वेश्चन क्या दे रखा है, ध्यान से समझते रहिए, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर उनसठ नंबर हम लोग देखते हैं, बहुत ही जल्दी जल्दी करिए, ठीक ना। चलिए क्योंकि ज्यादा समय नहीं हम लोग के पास, जो भी है पच्चीस प्रश्नों का जो है कवर करना है। अब पच्चीस प्रश्नों को कवर करना है, पता है कितना समय लग सकता है। देखिए दे रहा है कि यदि तीन बिंदु दिया है, क्या दिया है, एक्स कामा जीरो दिया है मेरे भाई, जीरो कामा वाई दिया है, क्वेश्चन मिलाते रहिएगा, वन कामा क्या वन। अब दिया है संरेख, आज संरेख की स्थिति में पता है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल आपका जीरो होता है, क्या होता है जीरो संरेख की स्थिति में। तो बस कुछ नहीं करना है, ऐसे दो रेखा खींच लीजिए आप, ये साड़ी है इंटरमीडिएट में पढ़े हो तो ये साड़ी को इंडिकेट करता है, लेकिन आप दो ऐसे रेखा खींच लीजिए, पहल का बिंदु आपका ऐसे कर दीजिए, लिख दीजिए, फिर दूसरा का को जीरो वाई कर दीजिए, फिर तीसरा का को वन वन कर दीजिए, और नीचे वाला एक बार और बढ़ा दीजिए, जो पहला वाला है फिर नीचे रख दीजिएगा ऐसे। कोई भी ऐसा सवाल आता है तुरंत ऐसे ही लिखिएगा। अब करना क्या है, इससे इसमें गुणा, इससे इसमें गुणा और इससे नहीं, गड़बड़ हो गया, ठीक है, इसका इसमें गुणा, रुक जाइए मिस्टेक होगा, ऐसे नहीं, ये थोड़ा ऐसे बनेगा, ठीक है, ऐसे, इसका इसमें गुणा, इसका इसमें गुणा, इसका इसमें गुणा, समझ में आई ना बात है। अब यहाँ पर आपका होता है एक बटा में दो होता है, ठीक है ना, गुणा कीजिए, यक्स से वाई में यक्स वाई होगा कि नहीं होगा, प्लस जो चिन्ह आएगा वही रखिएगा, जीरो से वन में गुणा जीरो प्लस वन से जीरो में गुणा जीरो, समझ में आई बात है, बीच में माइनस लगता है भाई, सब फार्मूला देख लीजिएगा, ठीक है। अब जरा इसका, इसका तो हो गया ना, अब इसका हो गया तो इसको हम हटा देते हैं। अब इसका इसमें कीजिए, इसका इसमें कीजिए, इसका इसमें कीजिए, तो ये हो जाएगा जीरो, आप प्लस वाई से एक में वाई हो जाएगा, प्लस एक से एक्स में एक्स हो जाएगा। आ, आपका संरेख है तो कितने के बराबर, जीरो के बराबर। आ, दो से जीरो में गुणा जीरो हो जाएगा, यह हो जाएगा एक्स वाई, हाई माइनस है तो मल्टीप्लाई, माइनस जीरो को छोड़ दीजिए, माइनस वाई माइनस एक्स बराबर कितना, जीरो, ठीक है ना। अब इस तरह का कोई ऑप्शन आपका नहीं दिया है तो थोड़ा हम लोग चेंज कर लेते हैं। यह हो जाएगा माइनस एक्स वाई बराबर है नहीं प्लस है, उधर भेजिएगा तो माइनस एक्स वाई हो जाएगा, माइनस सभी में गुणा कर दीजिए तो यक्स प्लस वाई बराबर हो जाएगा एक्स वाई, जो कि ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा मेरे प्रिय छात्रों, ऑप्शन नंबर ए आपका मिल रहा है, ठीक है। ये चीजें समझ में आ रही है कि नहीं? बहुत ही सिंपल तरीका, बस ऐसे आप लोग बनाइए तुरंत जो है मल्टीप्लाई कैसे किया गया, जरा मल्टीप्लाई याद रखिएगा। और हाँ, त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला आपको पता है तो बस फार्मूले पर रख करके आप हल कर लेंगे, यदि नहीं पता है तो आपका ये ट्रिक याद रखिएगा, आप ऐसे रख करके तुरंत आप लोग हल कर लेंगे। और हाँ ध्यान दीजिएगा, ये बीच में माइनस आपका होना चाहिए, नहीं तो प्लस कर देंगे तो लेने का देनी पड़ जाएगा, ठीक है ना। चलिए <clears throat> तो हम लोग का उनसठ नंबर कंप्लीट हुआ। बात करते हैं साठ नंबर का। किस नंबर का? साठ नंबर का बात करते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं साठ नंबर का क्वेश्चन क्या है। ठीक है, चलिए साठ नंबर भाई देख लेते हैं। आवाज आता, आवाज आता, बढ़ता आवाज है, आवाज बढ़ती है, हाँ? तो चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं साठ नंबर क्वेश्चन के तरफ। ठीक है, चलिए बहुत ही अच्छा अच्छा क्वेश्चन आया आपका। दो व्यंजकों का मासा आपका दे रखा है। देखिए मासा आपका दे रखा है मेरे भाई, मासा दे रखा है आपका पी प्लस थ्री दिया है। ठीक है, अगला दिया है कि लसा, और हाँ लसा भी दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, लसा भी दे रखा है आपका पी क्यू प्लस आपका दे रखा है nine P square minus P और प्लस आपका दिया है एक सौ पाँच, कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद कह रहा है कि एक व्यंजक, पहला व्यंजक आपका दे रखा है मेरे भाई P square minus four P और इसके बाद दिया है माइनस इक्कीस। ठीक है, तो कह रहे दूसरा व्यंजक याद कीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। दूसरा व्यंजक फार्मूला आपको पता होगा कि पहला व्यंजक गुणे दूसरा व्यंजक बराबर होता है लसा गुणे क्या मसा आपका होता है। ये चीज समझ में आई, ये मैं पहले भी फार्मूला बता चुका हूँ और कुछ जो है हम लोग मॉडल पेपर को सोल्यूशन किए थे तो वो भी फार्मूला मैं बता चुका हूँ, उसमें आया था। ठीक है, चलिए दिक्कत नहीं है। दूसरे के लिए हो जाएगा, दूसरा बराबर हो जाएगा, आपको लसा चाहिए या आप मसा लिख सकते हैं पहले, मसा गुणे आपका क्या चाहिए मेरे भाई, लसा चाहिए, आप बाटा में आपका चाहिए क्या, पहला फलन। ठीक है, और इसी के बाद पहला फलन निकालना होगा तो आपका फिर मसा गुणे लसा बाटा में क्या हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा पद। तो दूसरा आपका व्यंजक आपका क्या देखिए, मसा आपका दे रखा है पी प्लस थ्री दे रखा है, दूसरा आपका दे रखा है पी क्यू दे रखा है plus nine P square minus P और प्लस आपका दिया एक सौ पाँच। डिवाइड बाई ले लेना, आपका हो जाएगा P square minus four P और माइनस क्या इक्कीस। समझ में आई बातें, ये क्लियर है कि नहीं? हाँ आप लोग जरा जो है कि क्वेश्चन को मिला लेंगे, कहीं क्वेश्चन मेरा मिस्टेक ना हो, मिस्टेक होगा तो आप ऐसे ही सोल्यूशन सेम करेंगे, कहीं भी अक्षर लिखने में गलत ना हो। ठीक है, चलिए ध्यान दीजिएगा, कोई कोई भी जो भी ऑप्शन आपका दिया गया है, ऑप्शन आपका हर में नहीं है, हर में कोई भी वैल्यू नहीं है, इसका मतलब ये जो आपका हर वाला मान है ये आपका कटेगा, ये आपका क्या होगा, कटेगा। तो इससे नहीं कट सकता, ये वाला मान इससे आपका कट सकता है। तो ट्रिक द्वारा कैसे आप करेंगे ध्यान दीजिएगा, ये आप p प्लस थ्री रख दीजिए। ठीक है, अब ये वाला आपका अंश में आएगा तभी तो ये कटेगा उससे ना, ये वाला कब कटेगा, जब अंश में कोई वैल्यू ऐसी आएगी तभी तो कटेगा। तो एक आप वैल्यू लिख दीजिए, अंश में ये वाला मान रख दीजिए P square minus four P और माइनस क्या हो जाएगा इक्कीस।
आ गया ऊपर। अब बाटा में आपका हो जाएगा p square minus four p minus क्या इक्कीस, क्योंकि हर में आपका ये नहीं है, यदि हर में रहता तो कोई दिक्कत नहीं रहती, हर में नहीं तो इसका मतलब ये कटेगा, ये क्या होगा, कटेगा। अब कटेगा तो ये देखिए ये ही आपका हो गया। अब यहाँ पर p, अब यहाँ पर p के साथ क्या रखेंगे कि आपका मल्टीप्लाई करने के बाद इतना आएगा, तो बस कुछ मत कीजिए, लास्ट वाले को देखिए, इसमें भी लास्ट वाले को देखिए, इक्कीस में किससे आप मल्टीप्लाई करेंगे कि प्लस आपका 105 हो जाएगा, यहाँ पर माइनस है तो माइनस से माइनस भी गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा, ये चिन्ह प्लस में आ जाएगी, यानी कि यहाँ पर कुछ ना कुछ रहेगा, जो भी वैल्यू रहेगा आपका माइनस में रहेगा। समझ में आई बात, क्योंकि माइनस फाइव से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका सेम इतना आना चाहिए, ठीक है। ये आपका प्लस है, यहाँ पर माइनस मौजूद है, तो यानी कि माइनस से माइनस में गुणा करेंगे तो आपका प्लस होगा, तो प्लस होगा यानी प्लस करने के लिए आपको यहाँ पर माइनस लेना पड़ेगा तभी तो प्लस होगा। और किससे मल्टीप्लाई करेंगे 21 में कि 105 होगा, आपको करना पड़ेगा कैसे, 5 से गुणा कर देंगे तो 105 होगा, पांच एकम पांच, पांच दूनी के दस, एक सौ पांच हुआ कि नहीं, तो आपका ये मिल गया आपका ये। और ये आपको दिक्कत प्रोसेस हो रही है तो आपको शेषफल प्रमेय पता होगा मेरे प्रिय छात्रों, शेषफल प्रमेय द्वारा इसका गुणनखंड कर दीजिए, आप गुणनखंड करेंगे तो बहुत बड़ा होगा, ज्यादा समय लगेगा और आप यही ट्रिक लगा सकते हैं। और जिस बच्चे को गुणनखंड आसान पड़ता है यानी कि शेषफल प्रमेय आसान पड़ती है तो आप वैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका ट्रिक रहा। इससे क्या हुआ, कट गया, यानी कि हो गया p प्लस थ्री आपका हो गया और दूसरे में p माइनस क्या हो गया फाइव, मल्टीप्लाई p से p में p स्क्वायर हो गया, माइनस p से फाइव में फाइव पी हो गया, इससे मल्टीप्लाई करेंगे थ्री पी हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह हो जाएगा। बोलिएगा कोई दिक्कत नहीं है, इसको घटाएंगे तो आपका हो जाएगा टू पी हो जाएगा, माइनस कितना हो जाएगा पंद्रह, यानी कि यही रहा आंसर ना। यानी कि जो दूसरा आपका व्यंजक होगा p square minus two p minus कितना पंद्रह। चलिए क्या ये चीजें आपको अच्छी तरह समझ में आई, और हम लोग ऑप्शन जरा मिलाएं तो ऑप्शन आपका डी आपका करेक्ट है, ठीक है। ये चीजें समझ में आई अच्छी तरह से, बस इसको आप लोग याद रखिएगा कि हर में नहीं है तो इसको वहां पर लिख दीजिएगा, और जो आपका शेष बचेगा आप ऐसे लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन नंबर डी साठ नंबर का ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हुआ।